नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे sgpt test क्या होता है, इस टेस्ट को क्यों कराया जाता है, sgpt के नॉर्मल वैल्यू बढ़ जाने या घट जाने पर कौन-कौन सी कंडीशन हो सकती है। तो पूरी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले जान लेते हैं कि sgpt test क्या होता है। तो sgpt का descriptive name serum glutamic pyruvate transaminase होता है, जो कि एक एंजाइम है जो लीवर में पाया जाता है। sgpt test को ALT test भी कहा जाता है। इस टेस्ट को इसलिए कराया जाता है जिससे पता लग सके कि ब्लड में sgpt की वैल्यू कितनी है। अब जान लेते हैं कि यह टेस्ट कैसे किया जाता है। तो इस टेस्ट के लिए ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो पेशेंट के बाजू से ली जाती है। क्या इस टेस्ट को कराने से पहले कोई खास तैयारी या सावधानी की ज़रूरत होती है? तो नहीं, इस टेस्ट को कराने से पहले कोई भी खास तैयारी की आवश्यकता नहीं होती है। यह पेशेंट के सुविधा अनुसार कभी भी ब्लड सैंपल लेकर टेस्ट किया जाता है। अब जान लेते हैं कि sgpt test का नॉर्मल वैल्यू क्या होता है। तो इसका नॉर्मल वैल्यू सात से छप्पन unit per litre of blood होता है। यह नॉर्मल वैल्यू अलग-अलग लेबोरेटरी में normal range अलग-अलग हो सकता है। sgpt बढ़ने का क्या कारण हो सकता है? तो यह एंजाइम मुख्यतः लीवर में पाया जाता है, इसलिए SGOT test से ज़्यादा स्पेसिफिक है लीवर के बीमारियों को पता लगाने के लिए। sgpt इन बीमारियों में बढ़ जाता है, जैसे alcoholic liver disease, fatty liver, hepatitis, liver cirrhosis इत्यादि। sgpt के साथ अन्य टेस्ट भी किए जाते हैं लीवर डिजीज़ को पता लगाने के लिए, जैसे SGOT, bilirubin total, direct, indirect, serum protein. इन सभी टेस्ट को कंबाइंड रूप से एलएफटी यानी Liver function test कहा जाता है। ये थी जानकारी sgpt test के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।